अस्सलाम वालेकुम, हम उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे।
कि आप सब लोग
हम अपनी हर वीडियो में आपको अपनी ग़िज़ा को समझकर खाने की तलकीन करते हैं।
अगर हम अपनी ग़िज़ा को समझकर खाएंगे तो हम बहुत सी बीमारियों से
महफूज रह सकेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारे sheeny's corner को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें।
चैनल
आज की वीडियो में आप जानेंगे
कि हल्दी क्या है, इसके क्या क्या हैरान कुन फ़वाइद हैं, हमें कब कैसे और कितना इस्तेमाल करनी चाहिए। हल्दी एक ऐसा मसाला है जिसके बहुत से सेहत के फ़वाइद हैं। कुछ मुतालात के मुताबिक हल्दी के चंद फ़वाइद ये हैं। हल्दी में दुआओं की खुसूसियत के साथ बायो एक्टिव मरकबात होते हैं, जैसे curcumin. Curcumin एक ताकतवर सोजिश और एंटीऑक्सीडेंट एजेंट है जो मुख्तलिफ़ बीमारियों को रोकने और उनके इलाज में मदद कर सकता है। Curcumin दिमाग की सोजिश को कम करके और दिमाग के नए खूलियों की नशोनुमा को तहरीक देकर याददाश्त और अलमी अफ़ाल को भी बेहतर बना सकता है। Curcumin osteo arthritis के शिकार लोगों में दर्द और सख्ती को दूर करने में मदद कर सकता है, ख़ासतौर पर जब दीगर सोजिश वाली जड़ी बूटियों या दवाइयों के साथ मिलाया जाए। हल्दी खून के बहाव को बेहतर बनाकर और खून के जमने को रोककर दिल की बीमारी से बचा सकती है। ये कोलेस्टेरोल और ट्राइग्लिसराइड की सतह को भी कम कर सकता है, जो दिल की बीमारी के लिए ख़तरे के अवामिल हैं। हल्दी कैंसर के खूलियों की नशोनुमा और फैलाव को रोककर कैंसर मुखालिफ असरात रखती है। ये केमोथेरापी और रेडिएशन थेरापी की तासीर को भी बढ़ा सकता है। हल्दी दिमाग से अमाइलॉइड पलाकों को साफ करके और एंटीऑक्सीडेंट्स की सरगर्मी को बढ़ाकर अल्जाइमर की बीमारी की तरक्की को रोकने या उसे कम करने में मदद कर सकती है। ये अल्जाइमर की बीमारी में मुब्तला लोगों के मिजाज और रवैये को भी बेहतर बना सकता है। हल्दी पत्ता की पैदावार को मुतहर्रिक करके और जहरीले मादों से जिगर को पहुंचने वाले नुकसान को रोककर जिगर की सेहत को सहारा दे सकती है। ये जिगर के अमराज जैसे हेपेटाइटिस, सिरोसिस और फैटी लीवर की बीमारी के इलाज में भी मदद कर सकता है। साइंसी तहकीक की बुनियाद पर हल्दी के चंद मुमकिना फ़वाइद ये हैं। हल्दी कुछ अद्वियात या सप्लीमेंट्स के साथ भी तामल कर सकती है, लिहाजा हल्दी या curcumin सप्लीमेंट लेने से पहले अपने डॉक्टर से मशवरा करें। आप हल्दी को अपने पकवान में मसाले के तौर पर इस्तेमाल करके या हल्दी की चाय या दूध पीकर भी अपनी खुराक में शामिल कर सकते हैं। हल्दी आपके खानों में जायका और रंग शामिल करने के साथ साथ कुछ सेहत के फ़वाइद भी फराहम कर सकती है। अब हम जानते हैं कि हल्दी कौन कौन से खूबसूरती के फ़वाइद रखती है। हल्दी एक ऐसा मसाला है जो आपकी जल्द के लिए बहुत से फ़वाइद रखता है, जैसे सोजिश को कम करना, मुहासों से लड़ना, सियाह धब्बों को हल्का करना और उम्र बढ़ने को कम करना।
यहाँ हल्दी के कुछ ब्यूटी टिप्स हैं जिन्हें आप घर पर आजमा सकते हैं। अपनी जल्द में कुदरती चमक पैदा करने के लिए चंदन पाउडर में हल्दी मिलाकर चेहरे पर लगाएं। इसे तकरीबन 10 मिनट तक रखें और बंद करके धो लें। एक्नी ब्रेकआउट के इलाज के लिए हल्दी पाउडर को सरसों के तेल के चंद कतरे और लीमू के रस में मिला दें। इसे बराह रास्त अपने मुहासों पर लगाएं। इसे 15 मिनट के लिए छोड़ दें और आहिस्ता से रगड़ें। सादा पानी से धो लें। एटोपिक डर्मेटाइटिस में मदद के लिए एक चम्मच हल्दी को एक चम्मच शहद में मिलाकर इस मास्क को अपने चेहरे पर लगाएं। इसे 20 मिनट के लिए छोड़ दें और धो लें। हमल के दौरान स्ट्रेच मार्क्स से बचने के लिए हर रोज़ हल्दी और दही का पेस्ट पीठ पर लगाएं। अपने बालों को चमकदार और खुश्की से पाक बनाने के लिए शैम्पू करने से 30 मिनट पहले अपने सर पर हल्दी का थोड़ा सा नमकीन पानी छिड़कें। स्प्रे बनाने के लिए पानी डालें और एक चाय का चम्मच गुलाबी हिमालयाई नमक और चंद चुटकी हल्दी एक साफ स्प्रे की बोतल में मिक्स करें। मुझे उम्मीद है कि ये तजावीज़ आपके लिए मददगार साबित होंगी। हल्दी एक ऐसा शानदार जुज़ है जो कुदरती तौर पर आपकी खूबसूरती को बढ़ा सकता है।
हम उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी।
कि आपको आज की ये
कमेंट में अपनी राय का इजहार करें और हमें बताएं
कि आप किस किस टॉपिक पे वीडियो
देखना चाहते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।